प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब अब तबीको जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है इंडिया इस भारत पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट और एक दमदार वीडियो लेकर आएं जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और इंदोस्तानी शेरनी यानि की सुप्रीम कोड की दवंग वकील नाजी लाइख खांजी का दमदार और धमाकेदार इंटर्वियो तो ये वीडियो काफ़ इंट्रस्टिंग होगी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बह अवंटित हुई है अरे अरे लाहुल उस मस्जिद पर आप नहीं जाए नमाज पढ़ना गुना है उस मस्जिद में जो बनने जा रही है बिलकुल गुना है पूरे उल्माओं की बात है आप जिस पर हजारों लाखों मिसलिम चंदा दे रहे हैं आप बना ले ताज महल मैं मुड करना देखू तरह मेरे नजर मस्जिद जरारा है वह जरारा यह क्यों मेरे इस्वाइक इस्ट्री में किसे बूछ लिए बताएंगे अब आपको लबाद बहस हो जाएगी तरह मुझे बात जाएगी बच्छी जरारा है वह अगर मुझे यह नाम है तारीख की प्रफि dispute चलना का अरे वह चोड़ी है वो मसجदस को बोलना फलत है कौई मजबन न्यृग कोई जाके नमाज ना पढ़े इसमें भाई लड़ा जी वहना है आपने सुना मसजद को कहते हैं कि मसझत कहना ही गुना है और वहाँ पर नमाज पढ़ना ही गुना है और उन्हें लाहौला वला कुवता पड़ाया उस मस्जद के लिए ऐसी कौन सी उस मस्जद के अंदर नौजबिल्ला गलत बात है कि जो मस्जद को वो मस्जद कहने को त्यार नहीं वहाँ पर नमाज पढ़ने को त्यार नहीं और उसके लिए इस तरह के गलत अलफाज वो इस्तमाल कर रहे हैं। मैं अपने आपको बहुत खुशकिस्मत समझती हूँ कि मैं पाकिस्तान के चानल पर बैख में लेती हूँ। इसलिए आज ये बात मैं कह रही हूं, क्योंकि एक साल पहले तक पाकिस्तान के लोगों को अवेसी का सही शकल पता नहीं था, और मैंने एक साल में अवेसी की सही शकल पाकिस्तान के मुसल्मानों को बता ली था, कि वो मुसल्मान नहीं है, वो सिर्फ अपनी गद्धी अपने तक्त के लिए मुसल्मानों को बेच करके, उनके खून को चूस करके, और इसलाम के कंधे पर चड़ करके, इसलाम को बद्नुमा शकल दे करके, वो मुसल्मानों के फ्यूचर के साथ खेल करके, वो अपनी जिन्वेगी को बहुत अयाश और बहुत लाविश बनाता है असदुद्य नावेसी क्योंकि एक साल पहले तक पाकिस्तान को भी यही लगता था कि असदुद्य नावेसी ने जब कह दिया कि भारत के मुसल्मान सिस्के हुए हैं और धरे हुए हैं तो पाकिस्तान के मुसल्मानों को वो सच लगता था पर बैठ में अब मैं आपको बताना चाहूंगी के लाहूल विलाकुवत असत्धुद्धि नवेसी ने किस पर पढ़ा है मुहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जीद पर पढ़ा है अब महम्मद बिन अब्दुल्ह नाम किसका है? प्रॉफेट मोहम्माद सल्लजान पर रखा है और प्रॉफेट मोहम्माद सल्लाई बशल्म के अब्बुजान पर रखा गया है और मस्जद जो बच्पन से हम पढ़ते आए हैं सुनते आए हैं कि अल्लह का घर होता है फरिष्टों का भंडार होता है मस्जद के अंदर और उसमें अल्लह के कलाम अंदर में पढ़े जाते हैं अजान के दुआरा मस्जदों के अंदर नमाजियों को पुकारा जाता है अजा जाया जाता है अजान के दुआरा अल्ला हुश सबसे बड़ा है इसके इलावा कोई भी धरम और कोई भी जात के भगवान कुछ नहीं होंगे सिर्फ अल्ला होगा अब उसने लाहौल विला कुवा तस्तक्पार पढ़ दिया है और साथ साथ उसने जरारा का नाम लिया है अच क्योंकि मैं अपने जिन्दीगी को अपने हिसाब से जीना चाहती थी मुझे पता था कि एक बर मेडिया में आने के बाद ना मैं चुपो पाऊंगी और चेरा रेनाउंड होगा तो मेरी अच्छी खासे जिन्दीगी जो है ना वो गाली गलोज में उतर आई और आज मैं गा अपने एक जगह ठीकाना बनाया अरब में उसकों जरारा करा गया था तक सही पकारि में कई बार जरारा का जिकर के लेकिन ह कर बार का तकही है यह भी मुझे पता है तो इंटेंशनली उसने जरारा का जिक्र किया ताके सामने वाला पत्रकार समझे नहीं पाए कि जरारा एक्चली में माइने क्या निकल रहा है और किसी मुसल्मान ने भी इसकी पुष्टी करन भी नहीं की यह आवेसी ने इतनी बड़ी बात कैसे कह डाल दूसरा तीसरा उसने कहा है कि भारत के मुसल्मानों को उसने चेताव नहीं दी है कि मुहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जित पर जो प्रॉफिट मुहम्मद के नाम पर रखा गया है उसके अंदर नमास पढ़ने नाच यह भी कह डाला है उसने अब जिस पत्रकार इनका इन के बारे में ब्रसधा बोलना चालते यह ललन कि अपने चानल चलाते है और इनका मानन है कि यह प्रॉत करते हैं और फैक्ट चेक करकर करके है यह देश की जनता को भारत देश की मुह दिखाते हैं काफी ऐसी नुकल गई थी जो यूपीश telling operations बगारा और इंट्रिव्यू बगारा लेते थे जो हिंदू धरम के खिलाफ निकल गए तो उस प्रोफेसर को बुला करके उन्होंने रामायन महाभारत श्रीमन भगवत गीता के द्वारा फैक्ट चेक करवाया था और जंता को दिखाया था और उनका बेल भी हो गया था लेकि इनकी पार्शियलेटी ललन टाउप वाले की देखिए कि इन्होंने कभी भी नुपर शर्मा को फैक्ट चेक करने के लिए नहीं बुलाया कभी नहीं बुलाया जुबैर ने नुपर शर्मा के कंदे पर चड़ करके अपना आइडेंटिफिकेशन बना लिया अपना अस्तित करने के लिए नुपर शर्मा को अपने पास नहीं बुलाया यहां तब के ललन टाउप वाले मुझसे भी कन्नी काटते हैं इसलिए काटते हैं या वेसलिए पास आते हैं लेकिन मुझसे कन्नी इसलिए काटते हैं क्योंकि उनको पता है कि नुपर शर्मा वाला एपिसोड मे खोल करके लेकर आऊंगी और मैं बतांगी वाके में हमारे इसलाम में हमारे अरु पुरान में बुर्राक उरते वे भोड़े का दिख्व है जन्म जा करके प्रॉफेट मुझणों ने बुर्राक से देखा था हमारे प्रॉफेट ने तलवार से चांड की तो इतना रोय थे कि चश्मा समुंदर जर्ने नगियां नहरे सब बन गई थी तो भाई यह तो फैक्ट है अब आप चेक सिर्फ है दो चार चीज़ों का करते हो पचार चीज़ों का नहीं करते हो तो यह तो आपके पांशनी है ना अच्छा जब जरारा इस वर्ड इस्तिमाल कर दिया ललन टॉप वाले आपकर के सामने तो क्या उस ललन टॉप के एंकर की यह जिम्मेदारी नहीं थी कि जरारा का फैक्ट चेक करवाना चाहिए था और मुसलमानों को पताना चाहिए था यह देखिये आपका मसीहा जो टोपी पहन करके सब को आपते पहनाता रहता है जो शिर्वानी पहन करके सब को यह समझाता रहता है कि वो मुसल्मान है, फक्का मुसल्मान है, सच्चा मुसल्मान है, उसने मुहम्मद बिन अब्दुल्ला मस्जित को सरारा बोल दिया है, मुनाफिकों की मस्जित बोल दिया है, मतलब उसको नापात साबित कर दिया है उस मस अबुजान के नाम पर रखी गई है उसको मनाफिकों की नापाक मस्जिद का नाम लेगिया है उन्होंने fact check नहीं किया दोस्तों आशा करतों की वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजियालाई खान जी का दंदार और बेबाक रेक्शन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिलाओगा जहां पर भारत की बेटी और हिंदोस्त का एजेंडा चलाते हैं तो आशा करतों की वीडियो आपको काफी पसंद आयोगी वीडियो गर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शे में लिकर जरूर बताए और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैन